जहां एक तरफ लोकसभा चुनाव का समय नज़दीक आ गया है तो वहीं सभी राजनीतिक दल अब अपने दांव लगाने में लग गए हैं। ऐसे में राम के नाम पर भी अब सियासत गर्म हो रही थी, जहां एक और प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा के बाद पूरे देश में जश्न का माहौल था, तो अब BJP एक नई अलख लेकर जनता के बीच पहुंची है। भारतीय जनता पार्टी प्रत्येक बूथ से पांच लोगों को चुनकर उन्हें प्रभु श्री राम के दर्शन कराने का लक्ष्य ले रही है और ये लक्ष्य में कानपुर देहात से लगभग चौदह हजार लोग चुने गए हैं जिन्होंने प्रभु श्री राम के दर्शन करने के लिए आवेदन किया था। हमारे साथ कानपुर देहात के जिलाध्यक्ष मनोज शुक्ला जी हैं, हम उनसे बात करेंगे कि आखिर ये क्या अलग है और किस तरीके से इसको पूरा किया जाएगा। मनोज जी, प्रभु श्री राम के दर्शन के लिए लोगों को अयोध्या ले जाने की बात सामने आ रही है, क्या है ये प्रक्रिया पूरी?
रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद रामलला के भव्य मंदिर का निर्माण लोगों में उत्सुकता बना रहा है और उसी उत्सुकता के तहत ये जो कार्यकर्ता उत्साहित हैं वो दर्शन के लिए अयोध्या जाना चाहते हैं। उनके लिए हम लोग व्यवस्था कर रहे हैं और उनको वहाँ ले जाके दर्शन कराने की प्रक्रिया को पूरा कर रहे हैं।
क्या ये चुनावी हिस्सा इसे नहीं माना जा रहा, क्योंकि विपक्ष लगातार कह रहा है कि प्रभु श्री राम के नाम पर सियासत हो रही है और भारतीय जनता पार्टी इसका जो फायदा है वो लेती हुई दिखाई दे रही है।
विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है,
जो लक्ष्य है इसमें किस तरीके से लोगों को चुना जा रहा है या लोग इसमें किस तरीके से आवेदन कर रहे हैं?
ना कोई चुनने की प्रक्रिया है, ना कोई आवेदन कर रहा है। केवल एक मानक तय किया गया है कि जो हमारा बूथ का सिपाही है उसको किस तरीके से हम लोगों को दर्शन कराने हैं और उसकी जो टीम है, उपाध्यक्ष हैं, मंत्री हैं, महामंत्री हैं और बीएलए है, उसके साथ जो ग्राम सभा में प्रमुख लोग हैं उनमें से पांच लोगों को हम लोग चयनित कर रहे हैं। सोलह सौ बूथ हैं, लगभग पंद्रह सौ छिहत्तर, उनमें से पाँच को जोड़ के लगभग आठ हज़ार की संख्या बनती है। तो पहले चक्र में हम लोग आठ हज़ार को लोग भेज रहे हैं। चौदह हज़ार लोगों ने आज की डेट में अपने डॉक्यूमेंट्स हमको दे दिए हैं जो वहाँ पे पहचान पत्र के रूप में लिए जाएंगे।
अच्छा, अगर हम बात करें तो कानपुर बुंदेलखंड जो क्षेत्र है, इससे भी तमाम लोग होंगे जो प्रभु श्री राम के दर्शन करना चाह रहे होंगे। अनुमानित तौर पर अगर हम बात करें तो लगभग कितने लोग होंगे जो प्रभु श्री राम के दर्शन करने BJP के लोग उन्हें लेकर जाएंगे?
हमारे यहाँ कानपुर बुंदेलखंड क्षेत्र में दस लोकसभा है। एक लोकसभा बराबर बारह लाख की संख्या है। तो इस तरीके से जो भी सनातन धर्म को मानने वाले लोग हैं, हर व्यक्ति ये चाहता है कि हम रामलला के दर्शन करें।
तो करीब कितनी कितनी हम तादाद, अगर हम बात करें तादाद की, तो कितनी तादाद हो सकती है कानपुर बुंदेलखंड क्षेत्र में?
मैंने कहा ना कि हर सनातन को मानने वाला वो भगवान राम के दर्शन करना चाहता है, कोई संख्या निर्धारित नहीं है।
अच्छा, जो लोग प्रभु राम के दर्शन कर रहे हैं, जिन्हें आप लेकर पहुंचेंगे, बहुत जल्द चुनाव की भी तारीखें आने वाली हैं, तो क्या लगता है कि जनता का रुख भारतीय जनता पार्टी के साथ कैसा रहेगा?
जनता के सामने विपक्ष है ही नहीं, वो तो केवल नरेंद्र मोदी के अलावा किसी के मन में कोई दूसरा दूसरा चिंतन ही नहीं है।
तो मानते हैं मतलब जनता का रुख दिखाई दे रहा है पूरी तरीके से।
जनता का रुख सौ प्रतिशत दिखाई दे रहा है और आगामी चुनाव में जो रिजल्ट आएगा वो भारतीय जनता पार्टी साढ़े चार सौ से ऊपर जाएगी।
तो देखिए, लगातार जो प्रभु श्री राम के दर्शन कराने का लक्ष्य भारतीय जनता पार्टी लेकर प्रत्येक बूथ से लोगों को अयोध्या लेकर जा रही है, तो इसमें ऐसे में ये लाइन कहना गलत नहीं होगा कि राम से बड़ा राम का नाम, क्योंकि राम के सहारे ही अब आने वाले लोकसभा चुनाव में भी लोग कयास लगा रहे हैं और लगातार विपक्ष भी इस बात के दावे कर रहा है कि जो भारतीय जनता पार्टी है वो राम के सहारे ही चुनाव लड़ना चाहती। लेकिन जिला अध्यक्ष हमारे साथ मौजूद हैं, इन्होंने कहा है कि ये सियासी नहीं है बल्कि धार्मिक है, लोगों की आस्थाओं से जुड़ा हुआ मामला है और हमारा कर्तव्य है, हमारा, हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं वो चाहते हैं कि देश का हर नागरिक प्रभु श्री राम के दर्शन करे। कानपुर देहात से विकास धीमान, एबीपी लाइव।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।